दोस्तो 22 जून को बल्ल कप में भारत और अफगानिस्तान के बीच बहुती रुमांचक मैच खेला गया जिसमें भारत ने अफगानिस्तान को 11 रनों से हरा दिया आपको बता दें जब मैच शुरू हुआ था तो किसी ने नहीं सोचा था के यह मैच इतना रुमांचक हो सकता है इसकी सबसे बड़ी बज़े है भारत ने अफगानिस्तान को कुछ ज़्यादा ही हलके में ले लिया और उसी हलके में लेने का नतीज़ा था के भारत एक समय इस मैच को हारी गया था मगर धोनी ने आखरी समय में बड़ा पासा फेंका और हारे हुए मैच को अपने दिमाग से जिता दी महम्मद शमी की शांदार हैट्रिक की बज़े से जीत के बाद जब उनसे पूछा गया तो महम्मद शमी ने कहा के अफगानिस्तान के खिलाफ भारत के रुमांचक बिशु कब मुकाबले के दौरान महिंदर सिंग दोनी ने सला दी थी के बहे हैट्रिक गेंद में यॉरकर डालें और उन्होंने भी ऐसा करने के बारे में ही सोचा था शमी ने चार बिकेट जटकने के बाद प्रेस कॉनफरेंस में कहा के रननिती सरल थी और वो यॉरकर डालने की थी यहां तक के माही भाई ने भी इसी का सुजाब दिया था उन्होंने कहा था के अब कुछ भी मत बदलो क्योंकि तुमारे पास हैट्रिक हासल करने का शांदार मौका है धौनी ने कहा के हैट्रिक एक शांदार उपलबदी है और तुमें इसके लिए कोशिश करनी चाहिए इसलिए मैंने बही किया जो मुझे बताया गया था शमी ने अफगानिस्तान की पारी के आखरी ओबर में लगाता तीन विकर लेकर हैट्रिक पूरी की बिशुप कप 2019 के अपने पहले ही मैच में शमी ने शांदार परदशन किया है बहत चेतन शर्मा के बाद बिशुप कप में हैट्रिक लेने बाले दूसरे भारतिये गेंदबास बन गए है 1987 में बिशुप कप में चेतन शर्मा ने निवजीलेंड के खिलाफ हैट्रिक हासिल की थी पचास ओपरों के बिशुप कप के इत्यास में यह दसमी हैट्रिक है तो दोस्तों अगर आप मोहमद शमी की हैट्रिक और अफगानिस्तान पर टीम इंडिया की शांदार जीत से खुश हैं तो कमेंट करके बदाईश जरूर दें